नमस्ते दोस्तों, वेलकम टो माई चैनल लकीस कॉर्नर, दोस्तों हमारे गर में कार्डबोर्ट के बहुत सारे बॉक्स पड़े होते हैं, जिने हम फेक दिया करते हैं, तो उनसे आज हम लोग एक एल्बम कम फ्लावर बास बनाएंगे, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो, यह मैंने इसके लिए सैटन पेपर लिया है, देखिए यहां पर यह सिल्क जैसा दिखता है, बहुत ही अच्छा दिखता है, मुझे यह पसंद है, आप कोई भी पेपर ले सकते हो, और यह मैं आगे के साइड लगाउंगी, और यह पेपर मैं अंदल के साइड ल यह हमारा एक पार्ट रेडि हो चुका है, ऐसा हम चारो को करके लेंगे, चारो पार्ट रेडि हो गया है, इसमें जो भी आपके फोटो जो आपको पसंद दो, हर साइड में हम लोगो यह वैसे फोटो चुकाना है, मैंने ऐसे ही सब चूज करके रखा है, डबल पोटो, सिंगल पोटो जो भी आपको इसके अंदर सब स्टीक करना है, ऐसे स्टीक करके रेडि करना है यह हम लोग इससे, ग्लू गन से, बराबर पीछे के साइब, स्ट्रॉ को हम लोग चिपका लेंगे, ऐसे, ऐसे चिपका लेंगे, यह दोनों साइड है न, इधर भी और वो वो साइड भी उक्वल हम लोग चिपका लेंगे, हम लोग इन दोनों को, इसमें बराबर अच्छे से चिपकाना है, कि आपस इन तीनों, चारों कार्डबोर्ट को चिपकाना है यह ऐसे, यह इस्ट्रॉ है, और इसमें फोटोज का ध्यान रखिएगा कि उल्टा ना हो जाए इस तीन चारों को हम लोग चिपका के बॉक्स जैसा बना लेंगे ऐसे बॉक्स जैसा बना के रेडी कर लेंगे यह हमारा चारों साइड से रेडी हो गया है दिखिए आपस में चिपका लिया है अम लोग उने अभी इसके उपर एक प्लास्टिक का कवर करूंगी मैं क्योंकि फोटोज खराब हो सकते हैं कभी पानी लग गया या फिर कुछ से तो इसको हम लोग इस तरह के जो प्लास्टिक होता है जो बुप में कवर करते हैं प्लास्टिक को यहां पर कवर करके कर देंगे तो यह बिल्कुल सेफ हो जाएगा प्लावर ब्लास्टिक के लिए मेरे पास यह खाली बॉटल है इसको मैं कलर से पेंट करूंगी रेड कलर है मेरे पास आपको जो दील करें अलग कलर गोल्डें जो भी कलर आपको पसंद हो आप ले लीजें मैं इसको बाहर से पेंट करके लिए लूँगी अफिस सूप जाएगा अच्छे से सुखाना है इसको पेंट करने के बाद यह ऐसे यह स्पीनर है जिससे बच्चे खेलते हैं यह आपके भी घर पर अविलबल होगा इसको मैं इसमें यूज करूंगी यह जो लक्री की मोतिया है बड़ी बड़ी ऐसे कौनसे मोतिया कुछ भी आप जो इसमें अज्जेस हो सके आप यह लगा सकते हैं इसमें रखके मैं ग्लूगन से इसको चिपका दोंगी चिपका के यह जो हम लोग का एक दूसरा इसमें अज्जेस को चिपका दिया है देखिए और इसके उपर यह जो चिपका दिया है मैंने कार्ड़ोड यह इसको ऐसे यह मोव होगा और यह हम लोग का जो आलबम हम लोगों ने बनाया था फोटो फ्रेम इसको अब्लोग इसके उपर अटेच करेंगे और इसके बडाबर सेंटर में अम लोग यह जो प्लास्टिक का दबा था इसको भी टेच करेंगे और फिर फुल रेडि करके चिपका लेंगे अम लोग यह हम लोग का बिलकुल रेडि हो गया है यह मैंने इस पीनर लगाया है बीच में और साइड में यह पीनर बहुत यह मोती लगाना है और अब यह पिल्कुल कंप्लीट हो गया है मैं इसको आपको दिखाती हूँ कि बैलेंस भी ले रहा है इसमें फ्लावर पॉर्ट लगा के बहुत ही अच्छा लग रहा है इसमें हम लोग फ्लावर रखेंगे बहुत ही सुंदर लगेगा दोस्तों मेरे चैनल पर अगर आप नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और वीडियो कैसा लगा यह कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा